हेलो फ्रेंड्स वेलकम अगें तो मैं यूट्यूब चैनल जैसा कि आपने हैडलाइंग पर देख लिया होगा कि आज का हमारा टॉपिक कौन सा है जैसे कि हमारे पास कुछ ऐसी प्रोब्लम्स आ जाती है कि हमें डिसाइड करना पड़ता है कि A to the power B वर्सिस B to the power A इसमें इसे बड़ा कौन है इसमें बड़ा कौन है तो हमें यह डिसाइड करने के लिए हमने कुछ examples ली हैं और बाद में उनका हम conclusion निकालेंगे कि कौन सा number बड़ा होता है और इसका क्या result है इसका result कौन सा होती है ठीक है जैसे मेरे पास a to the power b है और b to the power a है यसी example हम लेंगे इसे हम clear हो जाएगा कि कौन सा number बड़ा होता है और उसका pattern क्या है उसका क्या result है ठीक है इसके लिए हम काफी famous number जो mathematics के बहुत ही famous number है उनको ही हम पहले example में count करेंगे जैसे मेरे पास है पाई और e पाई और e पाई और e को ही use करके हम decide करेंगे ठीक है जैसे अब यही example हमारी बनगी example जो हमारी बनगी नहीं example उसमें क्या है कि पाई टू दी पावर e versus e टू दी पावर पाई इसमें से कौन ग्रेटर है तो इसको करने के लिए वैसे तो यह इर्रेशनल नंबर है इर्रेशनल को विदाउट कल्कुलेटर तो हम ऐसे डिसाइड ही नहीं कर सकते क्योंकि पाई की वैल्यू तो टू पॉइंट कुछ होती है और पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट कुछ होती है ठीक है इसको पावर करके थो मैं ऐसे डायरेक्ट चेक नहीं कर से लेकिन mathematics के कुछ fundamentals हैं जिसकी help से हम यह डिसाइड कर सकते हैं तो उसके लिए क्या मैं इस equation को जो pi to the power e है versus हम लिख रहे है e to the power 5 क्या मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूं इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूं और इस लिख सकता हूं इसको एक अलग नंबर से इससे तो यह conclusion निकल रहा है e मेरा pi से छोटा आता है यहां पी मैंने decide कर दिया दा पहले लिख दिया कि e की value two point कुछ होती है और pi की value three point कुछ होती है तो e तो मेरा pi से छोटा ही है ठीक है और जब मैं इसके उपर positive power क्योंकि e भी positive है pi भी positive है दोनों की multiply भी positive है तो जब दोनों की मैं multiply करके power करूंगा इन दोनों की तो sine सेम ही रखेंगी sine तो सेम ही रखेंगी यह तो direct हो गया बट हमें क्या चाहिए था हमें pi to the power e versus e to the power pi में comparison करना था इसके लिए मैं क्या करूंगा इसके लिए मैं x to the power यह तो चलो हम function लेंगे पहले हम उसको decide कर लेते हैं कि पावर यह यह बनेंगा तो सेम ही जो मुझे चाहिए था यह वाला मुझे इसको bigger और smaller शो करना है कि इसमें से bigger कौंस है इसको तो अगर मैं इसको solve करूंगा इन दोनों को अगर मैं solve करूं इन दोनों को तो मेरा बनेंगा तो यह पाई to the power e versus e to the power pipe ठीक है यह दोनों सेम कैटेगरी के function बन चुकी है यह वाले दोनों सेम कैटेगरी के function बन चुकी है जैसे मैं इनको ऐसे function के तौर पे अगर मैं f of x लिक लों x to the power 1 upon x सेम function बनने है यहां पर x की जगह में e लोंगा तो भी सेम function बनेगा अब मुझे इस function को decide करना है कि यह maximum कब होगा किस नंबर पर maximum होगा यह किस नंबर पर यह maximum होगा तो इसके लिए मुझे निकालना पड़ेगा इस function का maximum maximum निकालने के लिए हमें derivative करना पड़ता है और first derivative के पाद हमें उसके critical point निकालने पड़ती है जैसे requirement हमारी क्या है maximum के लिए maximum के लिए requirement first तो है पहले तो मुझे first derivative करना है ठीक है दूसरी requirement first derivative को equal to zero करना है उससे मेरे कुछ point आएंगे ठीक है अब उन points को मुझे second derivative के अंदर fill करना है यहां पे f dash double dash a आएगा यह वाला point मुझे यह यहां पे fill करना है अगर यह less than zero बन गया तो यह point maxima point बन जाएगा जो मेरा x is equal to a है यह maxima point बन जाएगा ठीक है तो इसके लिए हमें इसका पहले derivative करना होगा करना होगा इसके derivative के लिए मुझे f of x is equal to x to the power 1 upon x और यहां पे एक बात याद रखने वाली है कि यहां पे जो मेरा x है x zero से infinity है open interval zero से infinity यह मेरा open interval zero to infinity है यहां पे zero count नहीं है अगर मैं जहां पे zero count करतूंगा तो zero to the power of one upon zero बन जेगा इसका मतलब zero to the power infinity यह तो undefined है यह तो undefined है न इसके लिए मैं zero count नहीं करूंगा इस function इसका मैं derivative करूंगा इसका derivative with respect to x मेरा fx है is equal to x to the power one upon x मेरा function यह है fx is equal to x to the power one upon x इसका मुझे derivative करने के लिए यह भी मेरा function है यह भी मेरा एक अलग function है इसको लिए इसके लिए मुझे यहां से लोग लेना पड़ेगा तो लोग लेना पड़ेगा इसको मुझे derivative करने के लिए कि मुझे maximum show करना है तो मैं लोग ले लूँगा दोनो लोग of f of x is equal to log x to the power one upon x log of f of x is equal to यह लोग लेने से one upon x आगे आ जाएगा ठीक है one upon x log x अब इसका मुझे derivative करना है इस function का मुझे derivative करना है तो मैं कैसे करूँगा लोग का बनेगा one upon f of x into f dash x ठीक है इस equal to पहले इस angle का पहले function का बाद में angle का function का करा one over f of x और जब angle का करा तो one over f x का f dash x बन गया ठीक है इस दोनों में product rule लगेगा पहला same दूसरे का derivative ठीक है प्लस दूसरे का same दूसरे को हम रखेंगे same और पहले का derivative यह बन गया minus one over x square ठीक है यह भी मेरा x square बन गया यह भी मेरा x square यहां पर बढ़ा है तो मैं one upon x square को निकाल लूँगा common यहां पर बन जएगा one minus log of x और यहां पर मेरा f of x पटा है f of x को मैं यहां पर cross कर दूँगा यह बन जएगा f dash x is equal to f of x f of x मेरा क्या है x to the power one upon x मैं लिखी देता हूँ f of x upon axis के one minus log of x ठीक है इसकी थोड़ा सा मैं highlight कर दूँ इसको ठीक है और जब मैं इसको लिखूँगा f dash x को मैं equal to zero करूँगा equal to zero करने पर यह मेरा बन रहा है x to the power one upon x upon axis के one minus log of x ठीक है इसको मुझे करना है zero यह तो zero कभी हो गई नहीं यह वाला function जो है सामने वाला तो कभी zero हो गई नहीं क्योंकि यह तो access के रहा है यह तो positive value रखेगा ठीक है और इसका भी यह भी positive होगा क्योंकि मैंने x pi और e ली यह हो है जा फिर मैं ऐसे सोच तो कि मेरा जो domain है वो zero से above है zero से above है zero count नहीं है उसमें तो इसका मतलब यह इसकी product भी जो है वो zero से above ही होगा यह positive होगा यह सारे का सारा function positive होगा तो बात रही इस पे इसको मुझे zero fill करना है इसको zero बनाना है मुझे इसके लिए मुझे करना पड़ेगा one minus log of x is equal to zero और log of x is equal to one दोनों तर्फ में e ले लूँगा e to the power log x e से log cancel होजेगा यहाँ पे x हाजेगा और यहाँ पे e की power one is equal to e ठीक है यह बन देगा मेरा critical point critical point ठीक है यह मेरा critical point बन गया अब इसके बाद मुझे इस point को second derivative में fill करना है जब मैं इसका second derivative करूँगा second derivative के लिए मैंने direct लिख रख है वह आप देख लेना आप करके देखना ना यही आएगा मैंने कर रख है वैली उसकी value है x to the power one upon x upon x cube ठीक है minus 3 plus 2 log x plus x to the power one upon x x square one minus log x ठीक है जब मैं x की value e fill करूँगा यहां पर यह तो सारा positive रहेगा यह भी positive रहेगा क्योंकि x की value e fill करने पर यह सारा positive रहेगा ठीक है उसके बाद जब मैं यहां पर e fill करूँगा log से e cancel हो जाएगा ठीक है ना log से e cancel हो जाएगा तो यह बन जेगा 0 उसके बाद यहां पर बचेगा यह 0 बन जेगा यह positive है यह भी positive है अब बात रही इस पर इसको मैं minus 3 plus 2 log e log e फिर cancel होगा यह 1 बन जेगा minus 3 plus 2 is equal to minus 1 यह negative आ गया तो 0 से छोटा है इसका मतलब इस पर x is equal to e पर मेरा maxima आ रहा है x is equal to e पर मेरा maxima आ रहा है तो इसको मैं आगे generalize करता हूं first derivative जो मेरा था इसको equal करने पर मेरा x की value आई थी e जिस पर मेरा function बन रहा था maximum maximum मेरा function बन रहा था maximum ठीक है तो मैं क्याम इससे क्या अंदाज़ा लगा सकता हूं कि जो मेरा f of x है ना x to the power 1 upon x जिसकी domain 0 से infinity हो ऐसा function हमेशा 0 से infinity तकी defined होगा ठीक है हमेशा तो नहीं मतलब मतलब जब कभी भी आपके पास ऐसा function हो कोई जब कभी भी ऐसा function हो और उसकी domain यह हो और आपसे पूछा जाए कि इस function की maximum value maximum value find करो तो मैं वहाँ पे सीधे x is equal to e फिल कर दूँगा ठीक है तो इस function का जो behavior है इस function का जो behave है इस function का behave है जो मैं इसको जैसे मेरे पास आ जाता है pi to the power e और e to the power pi यह अलग function है ना यह अलग function है यह अलग function है यह अलग है यह अलग है यह अलग है तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ a to the power b a मेरा यहां पे x है और b मेरा यहां पे one of phone x है यह बना a to the power b और b to the power e बन तो सेम ही गया तो यह अलग function है यह अलग function है ठीक है तो इस function का जो behave है वो ऐसे function जो भी बनेगे उन जैसा ही होगा same ठीक है इस function का behave same वैसा ही होगा जब function मैं इस function को maximum value x is equal to e पे है इसका मतलब कहीं पे x is equal to e तो मैं break कर सकता हूँ इसको यहाँ पे e है मेरा और यहाँ पे 0 है यहाँ पे infinity है यहाँ पे मेरे function की maximum value है यहाँ पे मेरे function की maximum value है उसके बाद मैं देखता हूँ 0 से e तक 0 से e तक जो मेरा function है first derivative उसका क्या behave होगा 0 से e तक function का क्या behave होगा simple 1 of x to the power 1 upon x x square 1 minus log of x बना था मेरा जो f dash x यह बना था अब मुझे 0 to e पर चेक करना है यह तो positive रहेगा जीरो count नहीं है इसमें 0 count यहाँ पे नहीं है इसलिए मैं 0 से portion की ठीक है इस portion पे function जो है यह तो positive रहेगा बात रहेगी इसकी ठीक है अब f dash x जो है वो 0 to e पर कैसा भी यह पर है मालो मैंने 0 to e पर x की value ले लिए यह सारी x की value है x बिलोंग कर रहा है यहां से यह x यहां पर बिलोंग कर रहा है मालो मैंने 1 ले लिया यह तो positive रहेगा always ही बात रहेगी इस पे इस पे पता चलेगा कि यह इस portion पे positive है यह negative है ठीक है x की value मैंने रख दी 1 log 1 0 log 1 की value 0 log 1 की value 0 और 1 minus 0 1 minus 0 is 1 means positive यहां पे यह है positive और इस portion पे e to infinity 0 to infinity और इस portion पे अगर मैं यह मेरे पास e है तो यहां पे e square भी तो हो सकता है e cube भी हो सकता है इस सारी की value obvious है यहां पे positive number भी होंगे कुछ और भी number होंगे पर मैं यहां पे e square को use करूँगा कि मेरे लिए असानी हो जेगी इसको check करने के लिए ठीक है मैं यहां पे e square ले ले लेता हूँ e square 1 minus log e to the power 2 e to the power 2 log से 2 आगे आजएगा और log से e cancel होजएगा तो यह बन जएगा 1 minus 2 is equal to minus 1 minus 1 means less than 0 और negative first derivative जो मेरा 0 to e पे है वो positive है और e to infinity पे है वो negative है first derivative जो मेरा है वो positive है for all x belongs to 0 to e इस portion पे ठीक है first derivative मेरा positive है it means मैं इसको पहले define कर दूँ पहले बाद में बताता हूँ और first derivative जो है वो negative है for all x belongings to e to infinity ठीक है first derivative first derivative positive होने का क्या मतलब है कि function जो है वो increasing है वो increasing function है उस interval पे जो मैंने ये वाला चूज कर रहा है और first derivative negative है किस interval पे जो मैंने ये चूज कर रहे है ये वाला तो मतलब एक function की left hand side पे तो वो positive है और right hand side पे वो negative है तो इसका graph न बनाता हूँ आपको graph से अच्छी तरह से पता चल जाएगा यह मेरे पास एक graph है ठीक है यहाँ पे मेरी e value है यहाँ पे infinity है यहाँ पे 0 है यहाँ पे मेरा function है जो मैंने लिया हुआ है 1 upon x to power 1 upon x इस function को मैं 0 पे count ने करूँगा जिरो पे जस्ट मैं 0 को approach करूँगा जिरो को approach करूँगा अगर मैं 0 फिल कर दूँग तो यह undefined बन जाएगा मैं सिर्फ 0 को approach करूँगा इस function का graph कुछ ऐसे बनेगा यहाँ पे जाएगा e पे maximum और यहां से नीचे आना शुरूँ हो जाएगा ऐसे नीचे आना शुरूँ हो जाएगा ठीक है इस function का graph जो maximum है वो x is equal to e पे है जो f'x है वो greater than 0 है इस point पे f'x जो है वो greater than 0 है और यहां से function increase कर रहे है यहां से function decrease कर रहे है इंक्रीज करने का क्या मतलब है f'x greater than 0 है और function increase कर रहे है इसका मतलब जब जब X1 ग्रेट दन होगा X2 से, सॉरी यह मैंने गलत लिख दिया, मैं इस नंबर लाइन पर बात करता हूँ, यह X2 है, यह मेरे पास X1 है, ठीक है, जब जब नंबर X2 ग्रेटर दन होगा X1 से, तब तभी तभी X2 की वैल्यू भी ग्रेटर दन होगी ठीक है, ठीक है, मतलब अगर मैं 1 और 2 ले लूँ, मालो 2 इस ग्रेटर दन 1 और function of 2 इस ग्रेटर दन 1 और always, यह वाली वैल्यू ही बनेंगी 0 to E के इंटर्वल में, और दूसरी तरफ जब मैं बात करूँ, F-X less than 0, E के बाल, E के बाल, तब मैं, मेरा X2 तो ग्रेटर दन है X1 से, यह पॉइंट इदर ही है, राइट साइट पर ही है, X2 बड़ा है X1 से, बट इसकी जो value, functional value होगी, वो छोटी होगी, X1 से, ठीक है, अब आपको कुछ समझ में, अब आएगा, actually पीछे वाली तो थियोरी थी, अब जो था, अब जो आएगा, वो exactly आपको समझ में जुरूर आएगा, अब मेरा function क्या था, X2 दी पावर 1 ओपोन X, ठीक है, यह वाला function था मेरा, यह function increasing है, 0 to E पर, और यह वाला function, यह increasing function है, और यह वाला decreasing function है, E to infinity पर, और X is equal to E पर यह maximum है, X is equal to E पर यह maximum है, इसके लिए मैं क्या करूँगा, 0 to E की अंदर कोई भी point आजे, उसके लिए मेरे पास A to the power B और B to the power A का behavior कैसा होगा, अगर A मेरा B से छोटा है, अगर A मेरा B से छोटा है, तो इसकी functional value भी F same ही होगी, इसकी functional value भी same ही होगी, वैसे ही छोटी की छोटी ही होगी, A मेरा मैंने मान लिया, A इस function के लिए, यह सारे function के लिए यह काम करेगा, यह सारे function के लिए, ठीक है, उसके लिए मैं मान लाता हूँ, A मेरा less than B है, ठीक है, A मेरा less than B है, तो मेरी जो functional value होगी, इसमें A मैं फिल करूँगा, A to the power 1 upon A, यह less than होगा, B to the power 1 upon B से, always, ठीक है, always, अब मेरा जो नमबर थे, E और पाई, E और पाई, मैं इसको solve कर रहा था, E और पाई को, यह E और पाई जो है, मेरे दूसरे second interval में, second interval, E to infinity भी मेरे second interval में, और second interval में में, इस function का behavior क्या था, कि जो function है, वो decrease कर रहा है, वो decrease कर रहा है, function second interval पर decrease कर रहा है इसका मतलग अगर x2 मेरा x1 से sorry x2 greater than है मेरा x1 से तो जो मेरे fx2 की value होगी वो f of x1 से छोटी होगी यह decreasing function है यह decreasing function की property होती है यह मैंने बता है न अकर x2 यहां पर है और x1 एक्स टू इस positive number line पर यह number line इदर को जा रही है और यह greater number है और यह lesser number है इस number से value छोटी आएगी इस number से इसकी value छोटी आएगी जो मैंने रिकाना number तो आगे बढ़ रहा है number बढ़ा है लेकिन उसकी functioning value जो छोटी है इस interval पर इस function के लिए इस function के लिए इस function interval पर यह decrease कर रहा है ठीक है अब e मेरा पाई से छोटा है क्योंकि e की value e की value मैंने पहले ही बताया था two point कुछ होती है और पाई की value three point कुछ होती है e मेरा पाई से छोटा है मतलब पाई बढ़ा है पाई यहां पे है मैं नंबर लाइन पे अगर मैं इसको ड्रॉ करूँ अगर मैं यहां पे इसको ड्रॉ करूँ यहां पे मेरा यह और यहां पे मेरा पाई है ठीक है अब मुझे पता है यह लेस है यह वाला लेस नंबर है मेरा e जो है वो पाई से छोटा है always e पाई से छोटा है तो इस interval पे मैंने बोला था e से infinity तक function जो है decrease कर रहा है और 0 से लेके 0 से लेके e तक function increase कर रहा है यहां पे decrease कर रहा है यहां पे increase कर रहा है तो जो मेरी functioning value होगी f of e वो greater than होगी f of pi इसका मतलब e to the power 1 upon e functioning value मेरा function क्या था x to the power 1 upon x यहाला function था ना तो मेरी functioning value जो होगी वो greater than होगी इससे समझें आप e to the power 1 upon e greater than होगा π to the power 1 upon pi वैसे वैसे ही मेरे पास e to the power 1 upon e greater than π to the power 1 upon pi आ गया था ठीक है उसी तरह यह वाला function मेरा मैंने शुरू में क्या बनाया था e to the power 1 upon e to the power e pi ठीक है यह बनाया था यह मेरा greater हो गया यह वाला मेरा greater दो हो गया अब दोनों की में same power करूंगा सेम पावर करूंगा तो कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा ना तोनों की में same power करूंगा तो कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा तो मैं e to the power 1 upon e की पावर भी same कर देता हूं अब यह वाला मेरा greater था इससे तो यह भी तो greater होगा ठीक है अब जब मैं e से e cancel कर दूंगा तो यह बन और यह बन जेगा पाई to the power e लेकलत लिए अधना e to the power pi is greater than pi to the power e अगर मैं ले लूं अंडरूट 2 और अंडरूट 3 अंडरूट 2 और अंडरूट 3 यह दोनों ही अंडरूट 2 और अंडरूट 3 दोनों ही मेरे पहले इंटर्वल में है मतलब मेरा function increasing है इन numbers के लिए इन numbers के लिए मेरा function increasing है increasing है मेरा x to the power 1 upon x numbers के लिए मेरा function increasing है तो इसके लिए मेरा root 2 की functioning value होगी जो root 3 के लिए यह inequality hold करेगी यह वाली inequality hold करेगी ठीक है अब दूसरी और यह मेरी example थी second अब मैं example ले ला हूँ अगर मैं root 13 और root 17 की बात कर रहूँ इसमें मुझे relation क्या define करना है कि root 13 की power root 17 versus root 17 ती power root 13 इन में से कौन बढ़ा है तो ओविस है यह जो नंबर है मेरे दोनों यह दोनों नंबर जो है root 13 और root 17 यह दोनों बिलोंग कर रहे हैं मेरे दूसरे इंटर्वल को to infinity को तो यहां पर function मेरा decrease है यहां पर मेरा function decreasing है क्योंकि f-x less than 0 था इस infinity पर यह मेरा function यहां पर less than 0 था फर्स्ट एर्वे less than 0 था और यह function decreasing है इन numbers के लिए तो इसके लिए जो मेरी functioning value होगी f root 17 वो छोटी होगी f under root 13 के लिए decreasing function के लिए number जितना शोटा होगा उसकी value उतनी बड़ी होगी और increasing function के लिए number जितना चोटा होगा उसकी value उतनी कम होगी ठीक है अब मैं आपको यही graph पर बताता हूँ ठीक है यह मैंने function बनाया था यहां से यहां पर मेरी function की value bigger थी ठीक है यहां पर मेरी function की value lesser थी यह increasing यह decreasing function ठीक है अब इस line पर मुझे यह देखना है कि कौन सा number बड़ा है तो मैं यह देखूँगा कि e के पास कौन सा number है वही नंबर bigger होगा वही inequality का number bigger होगा ठीक है अगर मैं इस पर तो नहीं जब देखा था यह यह मेरा e है यहां पर मेरा मान लो मैं 9 मान रहा हूँ यहां पर मैं 10 मान रहा हूँ ठीक है अब e के पास मेरा कौन है 9 तो जब मैं check करूँगा कि 9 to the power 10 versus 10 to the power 9 कौन बड़ा है वह is bigger कौन बड़ा है तो मैं बोलूँगा कि 9 के पास वाला जो number है और e के पास वाला जो number है e के पास वाला जो number है e 9 के बिल्कुल 10 से तो पास ही है 10 थोड़ा जादा दूर है और 9 इसके पास है तो यह वाला relation बड़ा होगा क्यूंकि इसके लिए function decreasing है और इस interval के लिए इस interval के लिए जो मेरा function है वो decreasing है function decreasing है तो 9 ओविए से 10 से छोटा है तो जब मैं इसके उपर function लगाऊंगा तो यह 9 की value functioning value जो बड़ी हो जाएगी f of 10 से function मेरा same का same ही है function मेरा same का same ही है क्योंकि मुझे relation बनाना है यह मेरे पास एक number है a to the power of b versus b to the power of a तो वो हमेशा ऐसा ही बनेगा इस तरह का function ही है जो a to the power of b versus b to the power of a यहीं बनेगा ठीक है जो आप किसी number के लिए यह आप irrational के वी चेक कर सकते हो irrational को भी और rational को भी ठीक है मैं इसके result बना देता हूँ result बना देता हूँ इसको कि अगर मैं दो intervals को डिवाइड कर देता हूँ अगर मेरा zero to e पे है और e to infinity पे इंटरवल है अगर यह वाला इंटरवल है और दो इंटरवल को मैं अलग लग कर दिया एक इंटरवल को मैंने दो इंटरवल बना दी इस इंटरवल पे जितना बड़ा नंबर होगा मालो मैंने एक्सवन एक्सटू दो नंबर ले लिए जिसमें एक्सवन छोटा है एक्सटू पे वहां पे इस function की इस function की functioning value छोटी होगी f of x2 से ठीक है और यहां पे मेरे function की जो functioning value है x1 अगर छोटा है x2 से तो मेरे functioning value जो है वह बड़ी होगी x2 की functioning value से ठीक है कि अब कुछ भी relation बना लो कुछ भी पच्ची to the power 27 वर्सीज स्टाइटी पावर 25 अब 25 जो है e के पास है 27 से 27 दूर है e से तो तो यह वाला नंबर जो है मेरा बिगर हो जाएगा यह वाला नंबर जो मेरा बिगर हो जाएगा और यह स्मॉल हो जाएगा इस केस में केस तो काभी बन जाएगे अगर मैं डेसिमल में जाएगा बट मैं वन और टू कोई काउंप करूंगा वन टू से छोटा है और फंक्शनिंग वैल्यू जो वन की वह एफ आपको यह वाला लेक्शर काफी समझाया हुगा तो कोई भी फंक्शन इस तरह की कोई भी फंक्शन आजी आपको वैल्यू में डिफाइन करना हो कि यह नंबर छोटा है जब बढ़ा है तो हम बस यह इंटर्वल्स को चेक करेंगे इंटर्वल्स के अंदर वह वाले पॉइ अगर आपने मेरी चानल को सब्सक्राइब ने कर दो सब्सक्राइब कर लो थैंक यू